जाए।
अच्छा जड़ से कैसे खत्म किया जाए? ठीक है सर, ठीक।
हाँ ये बात करें हम लोग। और आपकी मम्मी आपकी मम्मी मम्मी क्या आपकी?
ओके। ये नहीं सर बगल में ही है।
हाँ हाँ तो आ, मैडम से उनकी उनकी बात बताएँगे कि एक पेशेंट थी। आ, हम्म, आ, आ, आप मम्मी को फ़ोन दे ज़रा।
ठीक है। जी सर।
हाँ जी।
अच्छा सुनो हम्म। स्टार्ट कीजिए। दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि टाइप टू Diabetes बड़ी आसानी से रिवर्स करके जड़ से ख़त्म कैसे किया जाता है। तो अभी रिसेंटली कई स्टडी आया हुआ है कि एक सिंपल स्ट्रेटजी है, उसे बोलते हैं इंटरमिटेंट फास्टिंग। इस इंटरमिटेंट फास्टिंग के द्वारा आप Diabetes को जड़ से आसानी से ख़त्म कर सकते हैं। ये इंटरमिटेंट फास्टिंग क्या होता है कि आप दिन भर में जब मेनली तीन मील लेते हैं, ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर, उसमें कोई एक मील स्किप कर दीजिए, जिससे कि आपका करीब 16 घंटे आप खाली पेट रहें। तो देखा गया कि जब 16 घंटे खाली पेट रहते हैं तो बॉडी के अंदर इंसुलिन का रेजिस्टेंस, यानी बॉडी के अंदर इंसुलिन का जो असर होता है वो बढ़ जाता है, जिसकी वजह से बॉडी की शुगर ग्लूकोज को ब्लड से लीवर में मसल में भेजने की कैपेसिटी बढ़ जाती है और ग्लूकोज का ऑर्गन यूटिलाइज अच्छा कर पाते हैं और ब्लड में उसकी मात्रा घट जाती है। सिमिलरली इंटरमिटेंट फास्टिंग से क्या होता है कि जब ब्लड में इंसुलिन की असर बढ़ जाता है तो ब्लड में इंसुलिन की मात्रा, बॉडी को इंसुलिन कम बनाने की जरूरत पड़ती है, तो ब्लड में इंसुलिन मात्रा घट जाती है। जब इंसुलिन मात्रा घटती है तो बॉडी का फैट बर्न होता है, जिससे कि उसका बॉडी वेट कम होता है, और जब बॉडी वेट कम होता है तो इंसुलिन का असर और बढ़ जाता है और जिससे Diabetes क्योर हो जाती है। मेरे सामने एक पेशेंट है, मेरे सामने एक पेशेंट बैठी हुई है, आज से इन्होंने करीब एक साल छः महीने पहले मुझे दिखाया था। उनका वेट पहले 80 किलो था और अब उनका Diabetes उन्होंने इस आ, कुछ मेडिसिन के हेल्प से, कुछ डाइटिंग करके, कुछ एक्सरसाइज करके उन्होंने 10 किलो वेट कम कर लिया। अब उनका Diabetes कंट्रोल और क्योर हो चुका है। बहन ये बताइए, आपने पहले वेट कित, वजन कितना था आपका
अस्सी किलो।
और अब कितना है?
अब सत्तर तीन तिहत्तर।
तिहत्तर।
नहीं सत्तर से भी कम।
सत
सत्तर से भी कम है, तीन किलो कम है।
अच्छा, तो सिक्सटी सेवन किलो, यानी आपने 18 महीने में 13 किलो वजन कम किया आपने, ठीक है।
हाँ हाँ जी।
अब अब शुगर कैसे चल रहा है आपका? शुगर
शुगर आज की डेट में मेरी है सौ खाने से पहले।
दवा खा के बिना दवा खाए
बिना दवा खाए।
कितने दिन दवा नहीं खाया आपने?
आप आ, कम से कम तीन हफ़्ते हो रहे हैं मैं दवाई नहीं खा रही हूँ।
तो जैसा आपने देखा कि मेरी बहन जी, मैं ऑनलाइन घर से कंसल्ट कर रहा हूँ, तीन हफ्ते से कोई दवा नहीं खाया तब भी खाली पे सौ अस्सी आता है। एक सवाल बताइए बहन जी, आपने वजन कैसे तेरह किलो वजन कम कैसे किया आपने?
मैंने पहले तो मैं वॉक जाते थे, फिर छोड़ दिया वॉक जाना और मैं वो जैसे दवाई खाती हूँ कोलेस्ट्रॉल का उसी
हाँ
और शाम को वॉक करती
और शाम को वॉक करती हूँ।
बहन जी सुनिए, लास्ट टाइम मैंने आपको दवा जो लिखी थी उसमें S G L T two inhibitor था प्लस मेटफॉर्मिन था।
हाँ जी।
ये दोनों गोलियां शुगर कंट्रोल के साथ साथ वेट कम में हेल्प करती हैं।
हाँ जी।
तो आपका जो वजन घटा है S G L T two inhibitor से हट घटा है, मेटफॉर्मिन से घटा है, प्लस आपने एक्सरसाइज किया है, डाइट कंट्रोल किया है।
हाँ जी।
अभी रिसेंटली आपके बेटे को हमारा Diabetes हुआ है। अब अब बेटे को बेटे को लाइन लाई जरा, बेटे को लाइन भी दीजिए। हाँ बेटे, आपको शुगर कब से हुआ है?
जी सर जी।
आपको शुगर कब से हुआ है?
मुझे शुगर हुआ है सर हाँ, अभी कुछ दिन पहले, चार पाँच दिन पहले ही पता चला मुझे टेस्ट किया हफ्ता भर पहले।
अच्छा भैया, ये वीडियो मैं यूट्यूब डाल, ये वीडियो एजुकेशन के लिए यूट्यूब डालूंगा, कोई दिक्कत तो नहीं है?
नहीं नहीं मुझे कोई दिक्कत नहीं सर।
ठीक है, तो अभी आपका वेट कितना है
अभी सर मेरा वेट है eighty one point six hundred
और हाइट कितनी है आपकी हाइट?
पाँच फुट आठ इंच।
तो देखो, आपको मैक्सिमम अलाउड वेट है 75 किलो इस हिसाब से मैक्सिमम, ठीक है।
जी सर जी।
तो आपको मैक्सिमम अलाउड वेट 75 है, तो आपको छः किलो मोटे हैं। तो कई स्टडी आ रखी है कि किसी तरह से भी आप आठ किलो वेट कम कर लोगे तो Diabetes क्योर के चांस बढ़ जाते हैं। और उसका Diabetes वेट कम का सिंपल तरीका आजकल आया हुआ है, उसे बोलते हैं इंटरमिटेंट फास्टिंग। आप याद करिए, आपके पिताजी हैं, माँ बाप हैं, दादा परदादा हैं, वो लोग हमेशा फास्ट किया करते थे। कभी नवमी का फास्ट हो गया, कभी सत्यनारायण कथा के लिए फास्ट हो गया, कभी छठ के लिए फास्ट रखते हैं, कभी
जी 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 जी।
कई फास्ट होता है, हर धर्म में खाली पेट फास्ट की प्रथा रही है।
जी।
और ये फास्ट जानते हैं कि जब खाली पेट रहते हैं हम, फास्ट रहते हैं, जब हम 16 घंटे इससे ज़्यादा नहीं खाते हैं तो क्या होता है, जब भी हम खाना खाते हैं, जान लो जब भी हम खाना खाते हैं तो बॉडी में, जब बॉडी में ग्लूकोज बढ़ता है तो पेनक्रियाज इंसुलिन प्रोडक्शन बढ़ाता है।
जी सर, जी। जी।
अब बेटा बोलो, अब बोलो मत बेटा, चुप, चुप, सुनते रहो, सुनते रहो, सुनते बोलो मत बेटा, ठीक है।
ठीक है सर।
जब भी हम खाना खाते हैं तो पेनक्रियाज से इंसुलिन रिलीज होता है, उस ग्लूकोज को यूटिलाइज करने के लिए वो ग्लूकोज लीवर में जाता है, वहाँ स्टोर हो जाता है एज ग्लाइकोजन, और एक्सेस होता है तो as fat. Same glucose muscles में स्टोर होता है एज ग्लाइकोजन और फैट, और एक्सेस हो तो वो फैट स्टोर हो जाता है। तो जब भी बॉडी में इंसुलिन बढ़ता है खाना खाने के बाद तो फैट प्रोडक्शन बढ़ जाता है और फैट बर्निंग घट जाती है। जितना बार बार जितना ज़्यादा खाएंगे उतना ऑर्गन के अंदर, लीवर के अंदर, मसल में, फैट टिश्यू में फैट का स्टोरेज बढ़ेगा। और जितना फैट का स्टोरेज बढ़ेगा, देखा गया कि जब फैट बॉडी के टिश्यू बढ़ता है तो इंसुलिन का असर घट जाता है। तो अगली बार जब मरीज खाता है तो और बॉडी इंसुलिन एक्स्ट्रा बनानी पड़ती है, तो एक्स्ट्रा इंसुलिन फैट के प्रोडक्शन और स्टोरेज बढ़ाता है, जो कि फैट के बर्निंग को घटा देता है। जबकि हम जब इंटरमीडिएट फास्टिंग करते हैं, दिन में एक खाना खाते हैं या दो खाना खाते हैं, आपने कोई दो खाना खा लिया, आपने लंच ले लिया, ब्रेकफास्ट ले लिया या लंच और डिनर ले लिया, एक मील मिस करना है जिससे आपको करीब सोलह घंटे फास्टिंग हो जाएगी। और आपको अपने डाइट की मात्रा कोशिश करना कि हज़ार कैलोरी या बारह सौ कैलोरी से ज़्यादा मत खाएं। और उस खाने में भी कार्बोहाइड्रेट की मात्रा फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा मत रखें, और कार्बोहाइड्रेट भी रिफाइंड रखें, मतलब कि रिफाइंड ना रखें, जैसे कि होल ग्रेन आटा हो गया, होल ग्रेन आप ये क्या नाम की बार्ली ले लिया आपने, ओट ले लिया, ब्राउन राइस ले लिया आपने, या ब्राउन ब्रेड ले लिया, इस तरह से आटा विद चोकर लिया आपने, तो क्योंकि इसमें फाइबर होता है। साथ में फ्रूट ले लिया, साथ में थोड़ा आपने क्या नाम की मिल्क ले लिया फैट उतार के। तो आप जो भी डाइट ले, टोटल दो डाइट ले, मतलब कि दो, या तो देखो भाई कि single diet and more than बाईस घंटे फास्टिंग, या टू डाइट सोलह घंटे फास्टिंग, दोनों ऑप्शन है, जो भी कंफर्टेबल लगे। और भी ऐसा भी कर सकते हैं आप, हफ्ते में दो दिन फास्ट टोटल कर दिया आपने, या हफ्ते में दो दिन सोलह घंटे फास्ट, जो भी कंफर्टेबल हो। जब भी फास्ट करते हो, मान लो आपने दिन में एक खाना खाया अकेले, तो खाने के बाद ग्लूकोज बढ़ा दो घंटे के लिए, फिर अगले ट्वेंटी टू आवर आपके बॉडी में इंसुलिन मात्रा कम हुई। जैसे बॉडी इंसुलिन मात्रा कम होती है, बॉडी में ग्लूकोज खाना से ग्लूकोज की मात्रा कम होती है, तो बॉडी के अंदर क्या होता है कि स्टोर फैट बर्न करने लगता है।
और स्टोर फैट जब बर्न होता है तो आपका बॉडी का मेटाबॉलिज्म भी तेज़ होता है, आपका इंसुलिन असर बढ़ता है, आपका वेट घटता है और Diabetes रिवर्स हुई है। आजकल आप देखते हैं बड़े वीडियो आते हैं रिवर्स Diabetes, तो सबका एक ही कंसेप्ट है, एक डाइट लीजिए या दो डाइट लीजिए, उसमें कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट लीजिए, फाइबर से लीजिए, सलाद खूब लीजिए, फ्रूट लीजिए, वेजिटेबल लीजिए और एक्सरसाइज करिए जिससे आपका वेट घटे, और वेट घटेगा तो आपका Diabetes क्योर हो जाएगा। तो इंटरमिटेंट फास्टिंग बहुत ही पावरफुल टूल है Diabetes क्योर करने के लिए। हमें याद है कि हमारे माँ पिताजी लोग हफ्ते में कभी कभी दो दो फास्ट किया करते थे। रामनवमी फास्ट हो गया, संडे फास्ट हो गया, व्रत फास्ट हो गया, उन ना उनका कभी वेट बढ़ाने को Diabetes बीपी कुछ नहीं हुआ, वो एट्टी एटी फाइव तक कुछ नहीं हुआ है। तो आज की जनरेशन क्या होता है, हर समय खाता रहता कुछ कुछ है, जिससे क्या होता है उसकी बॉडी में हर खाने के साथ इंसुलिन प्रोडक्शन बढ़ा, उससे फैट बर्न स्लो कर दिया, फैट स्टोरेज बढ़ा दिया, तो उनका वेट बढ़ता जाता है, जिसको Diabetes हो जाता है। रियलिटी ये है कि मोस्ट टाइप टू Diabetes पेशेंट में जिसका वेट ज़्यादा है, अगर वो इंटरमिटेंट फास्टिंग करके या एक्सरसाइज बढ़ा के या एक्सरसाइज और फास्टिंग दोनों मिला के वेट कम करके Diabetes क्योर कर सकते हैं। बेसिकली दुर्भाग्य क्या है कि अधिकांश टाइप टू Diabetes के अंदर इतनी लगन नहीं है कि वो अपने हेल्थ पर ध्यान दें। वो अपने पैसा कमाने के लिए घंटों काम करेंगे, चौबीस घंटे काम करेंगे, बट हेल्थ के लिए काम नहीं करेंगे। हेल्थ के हेल्थ के डेली एक घंटे एक्सरसाइज भी नहीं करते आप पे। तो आई होप कि अगर आप टाइप टू Diabetes मरीज हैं, आपका वेट ज़्यादा है, तो आपके अंदर क्योर ऑफ Diabetes की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है। जस्ट थोड़ा एफर्ट करो। जब आप एक खाने के बाद ट्वेंटी फोर आवर नहीं खाओगे, बट हाँ वही टाइप टू Diabetes वाले फास्टिंग करें जो कि इंसुलिन नहीं ले रहे, या जो ग्लिमपेराइड होती है लाइक डायनिल, एमरिल, ग्लाइजिड, डायमेक्रॉन, जो कि शुगर लो करती है। कुछ दवाई जो शुगर लो करती है उनके साथ आप इंटरमिटेंट फास्टिंग ना करें, शुगर लो खतरा है। बाकी अदर दवा लाइक मेटफॉर्मिन है, ग्लिप्टिन है, S G L T two inhibitor है, G L P receptor agonist है, वॉग्लीबोज है, और ये खा रही थी दवा शुगर लो नहीं करती है। इनके साथ आप गोली खाते रहो, खाना ना भी खाओ तो शुगर आपको अस्सी से नीचे नहीं आने वाला है। तो आप इंटरमिटेंट फास्टिंग करके Diabetes क्योर कर सकते हैं। अगर आप टाइप टू Diabetes है, आपका वेट ज़्यादा है, मेरा आप सबसे सलाह है जुट जाओ, छः किलो वजन कम करो और Diabetes छुटकारा पा जाओ। सेम भाई आपके लिए भी है। आपको मैं कुछ डाइट चेंज कर रहा हूँ, ड्रग चेंज लिख रहा हूँ, जो कि आप शुगर भी कंट्रोल करेगा, वेट कम करेगा, और हमारी फीलिंग है तीन महीने के बाद तुम्हारा Diabetes क्योर हो जाएगा। सेम वीडियो बनाएंगे हम लोग कि हमारा Diabetes क्योर हो गया है। जैसे आपकी मम्मी की Diabetes क्योर हो गया, आपका क्योर हो जाएगा, वादा है।
Okay sir, thank you sir.
तो आई होप ये वीडियो सुन के सब भारतवासी, आप सबसे प्रार्थना, रिक्वेस्ट है, आग्रह है, जुट जाओ, Diabetes भगा देना है। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, हमारे चैनल सब्सक्राइब करें और शेयर करें। धन्यवाद। अब बात करते हैं आपसे, ठीक है, बस इसको वीडियो क्लोज करके।